हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का ashish singh lectures के इस लेटेस्ट वीडियो में। शुरू करते हैं। सभी को नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, सलाम वालेकुम, whatever you feel connected with, let's get started.
Ashish Singh lectures से मैं Bhunesh Chandra Mathur. आज हम डिस्कस करने वाले हैं, आज हम ये बात करने वाले हैं कि मैंने ये दो पेन खरीदे और देखिए दोनों ही काम नहीं कर रहे, जबकि दुकानदार ने मुझे ये समझा के दिए कि ये बहुत अच्छा काम करेंगे और मेरा हो सकता है कि जो ऑफिस का काम था आज वो आधा अधूरा रह गया, मैं उसके भरोसे आ गया और ये पेन काम नहीं कर रहे। ऐसा ही है कुछ हमारा चैप्टर कंज्यूमर राइट, उपभोक्ता अधिकार, 10th central board of secondary education, अर्थशास्त्र का ये चैप्टर आज हम डिस्कस करने वाले हैं। आज हम इसके बारे में बात कर रहे हैं। हम बाजार में उपभोक्ता भी हैं। देखिए अखबारों में आपने हमेशा ये पढ़ा होगा, गलत दवा देने से महिला की मौत, नीम हकीमों के विज्ञापन पर सरकारी नोटिस, क्योंकि क्वालिफाइड नहीं है, पढ़े लिखे नहीं है। प्रदूषित पानी या बॉटल आपको किसी ने रेलवे स्टेशन, रोडवेज पे अक्सर आते हैं और एकदम से सेल कर जाते हैं, बेच देते हैं दूषित पानी, ये कह के कि मिनरल वाटर है, जबकि मिनरल वाटर नहीं है। और ये खबरें आती रहती हैं, गरीबों को सस्ती दाल मिलेगी, सुरक्षा की गारंटी के निहितार्थ। एक कंपनी ने बच्चों के दूध का पाउडर कई सालों तक बेचा, लेकिन बाद में मालूम पड़ा वो दूध का पाउडर बच्चों के लिए नुकसानदायक है। झूठी बात लिख लिख के उन्होंने एडवर्टाइजमेंट करके उपभोक्ता को भ्रमित कर दिया और पैसा बना लिया, प्रॉफिट कमा लिए। सो ये सब हम देखते रहते हैं, आती रहती हैं रोज़ खबरें। उपभोक्ता यानी मैं और आप, हम पैसा देते रहते हैं और हमको ऐसे खराब आइटम्स मिलते रहते हैं। क्या ये अच्छी बात है? हमको, हम उन पर पूरा विश्वास करके सामान खरीद रहे हैं, क्या उनकी ये ड्यूटी नहीं है, क्या उनका कर्तव्य नहीं है कि वो हमको अच्छे से अच्छा सामान दें? हम मोबाइल फ़ोन नया खरीद के लाते हैं, वो कहता है आप मेरी शॉप के अंदर चेक कर लीजिए, उसके बाद मेरी कोई जवाबदारी नहीं है। क्या ये ठीक बात है? है क्या बताइए आप? नहीं है ना? सभी एग्री करते हैं कि नहीं है। चलिए, बाजार में उपभोक्ता यानी मैं भी कई चीज़ें खरीदता हूँ, आप भी घर के लिए कई सामान लाते होंगे। Let us to, हम इसको डिस्कस करते हैं, एक बार चर्चा करते हैं। हमारी भागीदारी उत्पादक और उपभोक्ता के दोनों रूपों में होती है, वस्तुओं और सेवाओं। उपभोक्ता दोनों खरीदता है ना, हम सेवाएं लेते हैं, जैसे इंश्योरेंस, बीमा कंपनी की, बैंक की सेवाएं हैं। वस्तुएं कौन सी हैं? Pen, pencil, cloth, readymade garment, इनके रूप में हम दोनों शामिल हैं।
जैसे एग्रीकल्चर का उद्योग है, कृषि उद्योग है, उद्योग हैं लगे हुए हैं, ये काम करते रहते हैं दिन रात, हमारे लिए काम कर रहे हैं ये ये बहुत अच्छी बात है। आई होप आपको ये समझ आया होगा, बहुत अच्छा चैप्टर है ये। उपभोक्ता बाजार में कब जाता है, आवश्यकता अनुसार अपनी वस्तुएं खरीदने को हमें जाना पड़ता है। कई चीज़ें हम घर पे थोड़ी बना सकते हैं तो हमको लेनी पड़ती हैं। तो ये कई चीज़ें हमारी अंतिम वस्तु होती हैं। जैसे आप ब्रेड खरीद के लाए, वो अंतिम आप उसको फाइनल अंत में कंज्यूम कर रहे हैं, किसी ने बनाई है आपके लिए, आप उसको यूज कर रहे हैं, आप उसको प्रयोग में ला रहे हैं, आप उसके विश्वास पे लाए खरीद के, है ना, हम उसके विश्वास पर खरीद कर लाए। हमने बाकी के पहले के लेसन्स में पढ़ा था कि डेवलपमेंट, विकास को बढ़ावा देने के लिए हमको ये सब करना पड़ता है और ये इनके कंट्रोल भी हैं। नियंत्रणों या इसके कदमों की आवश्यकता हम ये पहले के चैप्टर में पढ़ चुके हैं। देखिए दो क्षेत्र हैं, एक संगठित है, एक असंगठित है। इसके मजदूरों की बात करते हैं कि सुरक्षा के लिए उसी तरह हो सकता है जिस तरह साहूकारों द्वारा लगाए जाने वाले उच्च ब्याज दर से लोगों को बचाने के लिए नियम और नियंत्रणों की जरूरत होती है। हमारे देश में साहूकार बहुत ज़्यादा ब्याज ले लेते हैं, उससे क्या होता है कि अनपढ़ लोग हमारे देश में अभी भी काफ़ी हैं, भोले भाले लोग हैं, वो होने वो कितने महीने हैं हम सब जानते हैं, बारह महीने, लेकिन गाँव में कई जगह देखा गया कि वो कहता है नहीं मेरे यहाँ तेरह महीने होते हैं। तो बताइए तेरह महीने कब से होने लग गए। इसी तरह से इनको बचाने के लिए कई नियम लाए गए हैं। पर्यावरण की सुरक्षा के लिए नियम और विनियमों की अभी भी आवश्यकता है। सो हमने क्या देखा, हमने जो पहले के चैप्टर है उनकी बात की और कई कंट्रोल चाहिए ताकि हमारा उपभोक्ता ठगा नहीं जाए, लुटे नहीं, परेशान नहीं हो। उदाहरण के लिए क्या क्या बात है ये देखिए। कई बार क्या होता है कि उदाहरण के लिए अनौपचारिक क्षेत्रों में साहूकार जो ब्याज पर पैसे चलाता है गाँव में, आपने देखा होगा कि वो लोग क्या करते हैं, तरह तरह के दाव पेच अपनाते हैं। देखिए सॉरी, तरह तरह के दाव पेच अपनाते हैं और सामयिक दर के कारण वो उत्पादक को उत्पाद निम्न दर पर बेचने के लिए मजबूर कर सकते हैं। कई बार क्या होता है, किसान इनसे ब्याज पर पैसे ले लेते हैं, गाँव के साहूकार इनके चंगुल में फंसे रहते हैं और ये लोग उनको अपनी उत्पाद गेहूँ या चावल जो भी उनके खेती हुई है वो सस्ते पर बेचने के लिए मजबूर कर देते हैं।
आपको याद होगा सपना एक महिला का हमारे पहले चैप्टर आया था कि सपना जैसी महिला को ऋण चुकाने के लिए जमीन बेचने को भी उन्होंने मजबूर कर दिया, विवश कर दिया। अब बताइए क्या ये अच्छी बात है? इसी तरह से असंगठित क्षेत्र में काम करने वालों के लिए उनको बहुत कम वेतन पर काम करना पड़ता है, जबकि मेहनत पूरी करते हैं, परिश्रम पूरा करते हैं। उनके लिए बहुत हार्ड परिस्थितियां बना देते हैं जो कि कानूनन लीगली गलत होती हैं, <clears throat> जो कि उनकी हेल्थ के लिए बहुत खराब होती हैं। और ऐसे शोषण को रोकने के लिए, उनकी सेफ्टी सुरक्षा के लिए कई नियम बनाए गए हैं और कई ऐसी संस्थाएं भी आगे आई हैं। देखिए आगे देखते हैं, कई ऐसी संस्थाएं उन्होंने आगे आने के लिए काफी संघर्ष और लड़ाई की है कानूनन। इसी तरह से बाजार में भी उपभोक्ताओं की सुरक्षा के लिए हमने कई नियम विनियम बनाए हैं, क्योंकि अकेला उपभोक्ता होता है। अब हम गए, हमने टेलीविज़न ले लिया और टेलीविज़न ले लिया, लेकिन घर लाके उसकी फिटिंग हुई और वो ढंग से जो जो फीचर हैं उनके अनुसार उसमें बिल्कुल भी रिमोट काम नहीं करता। पचास हज़ार साठ हज़ार का टेलीविज़न लाई और वो काम नहीं कर रहा, तो उपभोक्ता की कोई सुनने वाला पहले नहीं होता था। तो हम परेशान रहते थे कि अब तो ये खरीद लिया, अब आप मेरा दुकानदार ये जवाब देते हैं हमें, हम कुछ नहीं कर सकते, कंपनी से बात करो। आजकल कंपनी के डायरेक्ट कॉल सेंटर हैं, वहाँ हम बात कर सकते हैं। तो हम एज अ उपभोक्ता, एज अ उपभोक्ता हमारी अब थोड़ी बहुत सुनवाई होती है। बाजार में भी हमारी सुरक्षा के लिए काफ़ी नए नियम आ गए हैं, क्योंकि अकेला कोई भी एक व्यक्ति कुछ नहीं कर सकता। तो इसके लिए क्या किया, अकेला उपभोक्ता प्राय स्वयं को कमजोर स्थिति में पाता है। पहले हम अकेले पड़ जाते थे, अब हमको कानून का सहारा मिलने लग गया। अब सामान्यतः उनकी क्या कहते थे, आपने जो खरीदा है अगर वह पसंद नहीं है तो कहीं और जाइए। क्या ये जवाब ठीक है? बताइए। हमने आपको भुगतान किया, हमने आपको पैसा दिया, इतना महंगा टेलीविज़न है, इतना महंगा हमने आपसे सेल फोन खरीदा और आप ये जवाब दे रहे हैं। क्या उपभोक्ता ठगा हुआ महसूस नहीं करता? ऐसा नहीं लगता कि उसके पैसे बेकार चले गए, है ना? यानी बिक्री हो, अगर हमने एक बार उससे कुछ सामान खरीद लिया, उनकी कोई जिम्मेवारी नहीं रही। कितने ही उपभोक्ता आंदोलन भारत में हुए, पूरे संसार में हुए, जिसकी बात आगे होगी। हमने काफ़ी रूल्स एंड रेगुलेशन कानून बदले भी हैं। चलिए आगे देखते हैं। बाजार में शोषण के जस्ट।
कम वजन का तोलना एक कॉमन, बहुत ही सामान्य सी समस्या हमने कई बार देखी। और कई ऐसे शुल्क जोड़ देते हैं जिनका कहीं पर भी नियम अनुसार वो नहीं ले सकते और मिलावटी दोषपूर्ण वस्तुएं बेच देते हैं। जैसे मैंने आपको पानी की बोतल का एग्जाम्पल दिया, पेन हमने खरीदा नया का नया और ये काम नहीं करता, तो हमको ऐसी कई समस्याएं आ जाती हैं। उत्पादक थोड़े और शक्तिशाली होते हैं, बात यह है क्योंकि ये लोग, इनकी गिनती कम है, ये आपस में जुड़े हुए हैं, है ना। दूसरा क्या करते हैं ये लोग, जबकि उपभोक्ता बहुत सारे हैं और बिखरे हुए हैं हम लोग, हम कोई एक जगह थोड़ी हैं सारे के सारे, हम बिखरे हुए हैं। उससे क्या होता है, और हम एक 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 दो दो खरीद के उनकी शॉप से, उनकी दुकान से सामान खरीदते हैं। मान लीजिए कोई शर्ट खरीदी मैंने और उसका कलर ही छूटने लग गया और उसका कलर छूट के दूसरे कपड़ों पर भी लग गया, तो मेरा नुकसान बहुत ज़्यादा हो गया। और वो कहता है ये शर्ट मैंने आपको सेल कर दी, अब आप जाने आपका काम जाने। ऐसे कई समस्याएं बहुत ज़्यादा आई हैं। इसीलिए उपभोक्ता को बचाने के लिए कई नियम भारत सरकार ने और पूरे वर्ल्ड में, पूरे संसार में कई आंदोलन अभियान चले हैं। मैं ये आज आपको बताना चाहता हूँ। और उपभोक्ता तो कम कम ही खरीदेगा, एकदम बहुत ज़्यादा थोड़ी खरीदते हैं हम लोग, हम तो घर की ज़रूरत के हिसाब से खरीदते हैं। एक टीवी लेंगे, एक या दो सेल फोन लेंगे, मोबाइल फ़ोन। अब देखिए, जब इन चीज़ों का उत्पादन बड़ी, बहुत बड़ी बड़ी कंपनी करती हैं तो क्या होता है, बाजार उचित तरीके से कार्य नहीं करता है। क्या होता है, <clears throat> विशेष रूप से यह स्थिति तब होती है जब इन वस्तुओं का उत्पादन बड़ी कंपनियां कर रही हों। देखिए, बड़ी कंपनियों से कुछ भी प्राप्त करना थोड़ा सा मुश्किल होता है एक अकेले उपभोक्ता के लिए। लेकिन आज उपभोक्ता के संरक्षण के कई कानून बन गए हैं। एक उनका दिवस भी सेलिब्रेट होता है, मनाया जाता है, एक इंडिया में, एक भारत में, एक पूरे वर्ल्ड में, संसार में मनाया जाता है। फिर भी कई बार हमको ये समस्या पेश आती है, क्योंकि बड़ी-बड़ी कंपनियां बहुत पैसे वाली होती हैं, बहुत इनके पास समृद्धि होती है, सब समृद्ध हैं, पैसा बहुत है, है ना। तंत्र को भी प्रभावित कर लेती हैं। चालाकी पूर्वक ये लोग क्या करते हैं, भ्रामक विज्ञापन जैसे मैंने आपको दिखाए वो दिखाते हैं, और उपभोक्ताओं को आकर्षित करने के लिए समय-समय पर मीडिया, यानी मीडिया में कौन है, अखबार, टेलीविज़न, पैम्फलेट, ये बांटते हैं और अन्य स्रोतों से गलत सूचना भी देते हैं। तो ये एक कंपनी के लिए सरल है क्योंकि वो चल रही है। तो चलिए एक बार इसको वापस से हम रिवाइज कर लेते हैं, एक बार और इसकी चर्चा कर लेते हैं।
कि हम बाजार में कैसे जाते हैं, उत्पादक और उपभोक्ता दोनों रूप में, ठीक है। सबसे पहले हम कृषि की बात कर लेते हैं। सेवाएं भी होती हैं, जैसे बैंक की मैं बताई मैंने आपको सेवाएं, बीमा की बताई है ना। और सेवा जैसे कौन सी है, हमने खरीदा पेट्रोल, हम पेट्रोल खरीद रहे हैं और वो हमको सौ रुपये की जगह कितने का दे रहा है, नब्बे रुपये का, और वो ज़ीरो से ज़ीरो आपने कई बार देखा होगा दिखा भी देते हैं। तो यहाँ हमारा कंज्यूमर लुट रहा है और उपभोक्ता को शिक्षित होना बहुत ज़रूरी है। यही आज के चैप्टर का उद्देश्य है, ठीक है। विकास को बढ़ावा देना बहुत ज़रूरी है, इसके लिए नियमों की ज़रूरत है, हमको कई नियंत्रण की आवश्यकता है, इसके कई कदम हमने उठाए हैं, ये हम अभी पढ़ेंगे, है ना। कंज्यूमर को, उपभोक्ता को बचाने के लिए भी एक नियम है बहुत अच्छा, हम कोर्ट में भी जा सकते हैं उस नियम के देखते हुए तहत हम। अब देखिए, इन सब बातों का महत्व असंगठित क्षेत्रीय मजदूरों में भी हो सकता है। मैं सब आपको एक बार शॉर्ट में और बताना चाहूँगा। कई जगह साहूकार बहुत ज़्यादा ब्याज लेता है जो कि सरकार द्वारा निर्धारित नहीं होता, बैंकों द्वारा निर्धारित नहीं होता, फिर भी भोले भाले लोग गांव के, हमारे ग्रामीण क्षेत्रों के, वो देने को मजबूर होते हैं। दूसरी बात, कई बार बड़े-बड़े साहूकार और इससे बचाने के लिए नियम और नियंत्रण की ज़रूरत है और पर्यावरण को भी हमें साथ-साथ बचाना है। कई बार क्या होता है, गांव का छोटा सीमांत किसान ब्याज पर पैसे गांव के साहूकार से ले लेता है, खाद के लिए, बीज के लिए। अब होता क्या है कि जब वो कह जोड़ते हैं कि मेरा तो इतना ब्याज हो गया, मेरे को तो इतने पैसे चाहिए, तो इस तरह की परिस्थितियां उनके लिए बना लेते हैं कि मैं आपसे इतना और आपका जो फसल होकर आई है बाजार से मुझे दे दीजिए, मैं इस भाव में लेने को तैयार हूँ। इस तरह से हमारा सीमांत किसान भी ठगा जाता है, उसको बहुत नुकसान झेलना पड़ता है। अब देखिए, कई ऐसे संघर्ष चले हैं पूरे संसार में, उसके बाद कंज्यूमर, उपभोक्ता को बचाने के लिए बहुत से नियम कायदे कानून बने हैं। अब खरीदने और बेचते वक्त भी उपभोक्ता के लिए कई कानून आ गए हैं। और एक बात और है, आपने देखा होगा, हम लोग कोई सामान खरीदते हैं तो शॉपकीपर, दुकानदार हमसे कई बार लड़ने भी लगते हैं कि नहीं ये आपने क्यों नहीं देख के लिया। हमें क्या मालूम, हम उस प्रोडक्ट या उस उत्पाद के लिए शिक्षित नहीं है, तो हमारा शोषण कई रूपों में हो जाता है।
हम शोषित हो जाते हैं उस समय। जब हम कोई शिकायत करने जाते हैं तो वो विक्रेता कह देता है कि आपकी जिम्मेवारी थी, आपने क्यों नहीं अच्छी तरह से लिया और आपको मेरी शॉप पसंद नहीं है, मैं पसंद नहीं है तो कहीं और दुकान से ले लीजिए। तो ये तो उत्तर ठीक नहीं है, बिल्कुल गलत है। यानी कि वो ये कहते हैं कि मेरे पास से आपने सामान ले लिया, अब मेरी कोई जिम्मेवारी बिल्कुल भी नहीं है, मैं आपके प्रति कोई उत्तरदायी नहीं हूँ। इस परिस्थिति को बदलने का ही प्रयास है। इस लेसन में, इस चैप्टर में हमको यही बताया जा रहा है। मार्केट यानी बाजार में हमारा शोषण कई कई तरीकों से होता है। अनुचित व्यापार करने लग जाते हैं दुकानदार। कैसे? एक तो कम तोलना, जैसे मैंने आपको उदाहरण क्या दिया पेट्रोल का। कुछ आप सामान खरीद रहे हैं, तुलवा रहे हैं, पाँच किलो की जगह चार हज़ार पाँच सौ ग्राम ही दिया और वो हम बातों में रह गए और वो उसने पाँच सौ ग्राम कम दे दिया। या मिलावट, मसालों में मिलावट आप जानते हैं बहुत होती है, या कई दोषपूर्ण वस्तुएं बेची जाती हैं और वो कहता है मेरी जिम्मेवारी नहीं है इसमें। आगे बोलते हैं, देखिए लास्ट पैराग्राफ पैराग्राफ में कि जब उत्पादक थोड़े और शक्तिशाली होते हैं, क्योंकि इन पे मुनाफा यानी प्रॉफिट बहुत जाता है, शक्तिशाली हो जाते हैं टाइम के साथ साथ, बड़ी बड़ी कंपनियां हो जाती हैं, हुँ? जबकि उपभोक्ता हम लोग बिखरे हुए हैं, हम एक एक दो दो के उसमें जाते हैं दुकान पे सामान खरीदने के लिए या सेवाएं लेने के लिए। इस समय बाजार उचित तरीके से काम नहीं करता। ऐसी स्थिति बन जाती है जब बड़ी बड़ी कंपनियां काम कर रही हैं, अधिक पूंजी है उनके पास, अधिक शक्तिशाली हैं, समृद्ध हो गई हैं। कई आपने देखा होगा एक देश में नहीं अनेक देशों में भी कई कंपनी काम करती है, तो वो बड़ी पावरफुल हो जाती है, पावरफुल हो जाती है, बहुत शक्तिशाली। कभी कभी ये लोग चालाकीपूर्ण व्यवहार भी कर लेते हैं। तो ये बाजार को कई तरीके से प्रभावित करते हैं, जैसे भ्रामक विज्ञापन। कई आपने देखा होगा क्रीम आती है कि आप गोरे हो जाएंगे, और वो कहते शर्तें लागू लिख देते हैं नीचे छोटा सा। देखिएगा आप, उपभोक्ताओं को आकर्षित करने के लिए समय समय पर मीडिया का मतलब भ्रामक विज्ञापन भी आ जाते हैं, और वो कहता है आपने ढंग से नहीं पढ़ा, आप ढंग से पढ़ते तो आपको ये दिक्कत नहीं आती। तो जिम्मेवारी वो हमारी बना देते हैं, जबकि जिम्मेवारी सेवा देने वाले की या वस्तु देने वाले की निर्धारित करता है हमारा देश का कानून। तो इस में हमको यही बात समझनी है। देखिए आगे बोलते हैं कि एक कंपनी जो ये दावा करती थी कि माता का दूध बच्चे के लिए, छोटे बच्चे के लिए बहुत फायदेमंद है, कई वर्षों तक उनका उत्पाद बाजार में बिकता रहा, लेकिन अंत में हमको मालूम हुआ कि ये भ्रामक है, ये ठीक नहीं थी बात, कानूनी अवैध काम हो रहा था। तो ये हमने देखा कि किस तरह से।
उपभोक्ता को संरक्षित करने के लिए ये कानून बनाए गए हैं। धन्यवाद।